आज का वीडियो में मैं आपको बताओं कि बोटर कार्ड में करेक्शन किस परकार करेंगे तिसके लिए आपको मोबाइल के खुरूम राजर ओपन करके और इसके सर्च बार में टाइप करना एंबी एसपी डोटी यह टाइप करके जब ओपन करेंगे इस तरह से पेज आपके सामने ओपन होगा तो सबसे पहले आपको क्या करना नीचे है देखे लिखावा है लोगिन और रेजिस्टर आपको इस पर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने के लिए यहां पर देखे यूजर नेम है जिसमें आपको मोबाइल नमबर या पी इमेलेटर डालना है क्लिक करना है दालना है यहां पर नमबर क्लिक डालना है और यह करने के बाद इस तरह से पेज आ जागा अब यहां पर भी आपको लोगिन करना है मोबाल नबर पासवर्ट डालके अगर फर्स टाइम है तो पर यहां देखे लिखाओ क्रियाट एन एकॉंट इस पर क्लिक करके एकॉंट बना लेना है एकॉंट बन जाने के बाद आपको पर देखे लिखाओ लेट स्टार्ट इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर देखे बोला जा रहा है कि आपके पास बोटर आइडी नंबर है अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करना है चलिए यह पर क्लिक करते हैं उसके बाद नीचे यहां पर आपको बोटर आइ अगर माले इसमें एडिट करना है कुछ जो भी एडिट करना है नीचे सेहें अकुनिटीडूवी पे क्लिक करना हैं क्लिक करने के बाद इस तरह से पेज ओपिन हो जागा अब आपको यहां पर क्या ची करक्सन करना तो उससे पहले आपको मोबाल से लिए जैसे मोबाई पर डाल ने और निटा झालने के बाद को यहां पहुं। अब यहां पे देखे इस तरह से पेज आजाएगा अब क्याजी करेक्शन करना है जो भी करेक्शन करना है उसमे टिक-मार्क लगाना इस तरह से यहां पर नाम भी चेंज कर सकते हैं रिलेटीव डेट वबाथ रिलेशन जेंडर एड्रेस फोटोग्राफ उसके नीचे सेब कर देना है जैसे जिसे मालीज आपने रिलेटीव चेंज किया तो यहां पर अपने डिटेल डाल देना है कि क्या चीज करना है आपको यहां पर नाम सुधार लेना है तो इस तरह से ना यहां पर डाल देना है यहां पर नेम ऑफ अप्लिकेंट अनि जिसका बोटर आईडी कार्ट चेंज कर रहे हैं उसका नाम यहां पर डालना है तो यहां पर सही से करेक्शन हुआ यह नाहीं तब यहां से बाड़ी बार बार इसे देख ले मकर छूट रहे तो नीचे देखेंस अपर समिट ब Pence अगर मेبार दिराना है जाले इस पर टाइप और रिलेस्ट चुट चुका है तो जो भी करेक्शन करना चाहते हैं इस तरह से टिक मार राके नीचे से से अब कर देना है यहां पर क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जागा अज और इसके बाद जिसे जो भी आपने करेशन दूबार करें इसात यहां से कर सकते हैं उसके नीचे से सेब कर देना है कि यहां यह पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से यहाँ पर आजाएगा और यहाँ पर देखे लिखावा है कि जो भी आप अपने करेक्शन करना चाह रहा है वो यहाँ पर हो चुका है सक्ससफुली हो चुका है यह आपका रिफ्रेंस आइडी नंबर है इसे अगर मोबाल से बना रहे हैं तो इसका एक स्क्रीन सोट लेकर रख ले ताकि बाद में ट्रेक करने के लिए असानी हो झाल